नमस्कार आदाब दोस्तों, hind voice में आपका स्वागत है। मैं हूं कराम। आज afghanistan के अंदर से अमेरिका पूरी तरह से निकल चुका है। उसके सारे सैनिक, उसके सारे हवाई जहाज जितने भी थे वो सब लेके निकल चुका है। और इसी बीच एक बड़ी खबर सामने आई कि doha के अंदर यानी कतर के अंदर भारत ने taliban के नेताओं के साथ मीटिंग की है। माना तो ये जा रहा था, जैसा गोदिया मीडिया की अगर हम बात माने, जिस तरह से वो taliban को लेकर बात कर रहा है कि taliban के साथ भारत शायद ही कोई बातचीत करे, या फिर taliban अगर करेगा तो वो एक तरह से दबे पांव आएगा, सर झुका कर आएगा और तब भारत बात करेगा। लेकिन आज एक बड़ी खबर सामने आई, जैसे ही अमेरिका afghanistan से निकला taliban ने जश्न मनाया। उसी बीच खबर आई शाम के वक्त कि doha के अंदर taliban नेताओं के साथ भारत की एक मीटिंग हुई है भारतीय एम्बेसी के अंदर यानी कि दूतावास के अंदर। काफ़ी सारे मुद्दे इस मीटिंग में रखे गए हैं और कौन इस मीटिंग में शामिल था मैं आपको डिटेल के साथ बताता हूं। लेकिन उस पर जाने से पहले आपसे अपील है कि वीडियो अगर Facebook पर देख रहे हैं तो Facebook पेज को फॉलो कर सकते हैं, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब चलते हैं इस खबर की तरफ। तो खबर आ रही है doha से, कतर से, जहां पर taliban ने अपना हेड ऑफिस एक तरह से बनाया हुआ है और वहीं बैठकर वो दुनिया भर के देशों से बात कर रहा है। इसी बीच आज शाम खबर आई 6 बजे कि वहां पर भारतीय एम्बेसी में taliban नेताओं के साथ एक मीटिंग हुई है, जिसमें कई अहम मुद्दों पर बातचीत हुई है। भारत के विदेश मंत्रालय की ओर से एक बयान कहा गया है कि मंगलवार को भारतीय राजदूत दीपक मित्तल, जो कतर के अंदर भारतीय राजदूत हैं, वहां कतर की राजधानी doha में, वहां ही हमारा एम्बेसी है, taliban के राजनीतिक कार्यालय के प्रमुख sher mohammad abbas स्टेनकजई, जिनके बारे में अभी मैंने 2 दिन पहले खबर की थी, आपको बताया था कि ये वो शख्स हैं जिसने 80 के दशक में इंडियन मिलिट्री एकेडमी से ट्रेनिंग भी ली थी, भारत में रह चुका है, भारत को अच्छी तरह से जानता है, इसलिए पहले से ही दोस्ती के हाथ बढ़ा रहा था। तो उसके अनुरोध पर भारतीय एम्बेसी में एक मुलाकात हुई है, जिसमें भारत ने कई सारे मुद्दे रखे हैं। उसमें आतंकवाद भी है, उसमें व्यापार भी है, उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। साथ ही भारत ने ये भी कहा कि जितने भी लोग भारतीय वहाँ पर फंसे हुए हैं उनको निकाला जाए वहाँ से, और जो अल्पसंख्यक हैं वो अगर आना चाहते हैं तो वो भी आए और उनकी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी भी taliban ले कि उन्हें किसी तरह की कोई आंच भी नहीं आएगी। भारत ने कहा कि आप अपनी ज़मीन, afghanistan की कोई भी ज़मीन आतंकवादियों के लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे। sher mohammad abbas ने भारत को आश्वासन दिया है कि वो आप लोग जो कह रहे हैं हम उस पर बिल्कुल गौर करेंगे और किसी तरह की ऐसी कोई चीज़ होने नहीं देंगे। साथ ही इसमें व्यापार जो रुक गया है अचानक से, उसको भी दोबारा बहाल करने की कोशिश की गई, क्योंकि शेर मोहम्मद पहले से ही कह चुके हैं कि एयरवे यानी कि हवाई रास्तों के जरिए व्यापार चलता रहेगा, ज़मीन पर अभी व्यापार होगा नहीं होगा इसकी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान अपनी ज़मीन मुहैया कराएगा भारत को या नहीं, इसमें अभी कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन उसने afghanistan को कह दिया था कि उसके व्यापारी पाकिस्तान की ज़मीन को इस्तेमाल कर सकते हैं व्यापार के लिए। अब इस मीटिंग का जो doha में हुई इसका क्या असर पड़ेगा जल्दी हमें इस बारे में पता चल जाएगा, लेकिन गोदी मीडिया तो लगातार जहर फैला रहा है। तो देखते हैं ये मीटिंग अभी जो doha में हुई है सीधे सीधे afghanistan के अंदर, या afghanistan से taliban के जो नेता चलकर भारत आते हैं या नहीं आते हैं, ये सारी मीटिंग का जो दौर है वो doha में ही होगा, ये आने वाले दिनों में देखने को पता चलेगा। हमारे विदेश मंत्रालय की तरफ से बयान जारी करके कहा गया कि वहां पर मीटिंग हुई है। आप लोगों का इस पर क्या सोचना है, क्या कहना है, नीचे कमेंट कर सकते हैं। इस खबर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं दोस्तों। बाकी खबर के साथ कल आपको फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त।